नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुमफली की तेल के बारे में ये किस किस तरह से फाइदे मन हो सकता है इसका किस किस प्रकार से उपयोग आप लोग कर सकते हैं उन सभी चीजों के बारे में आज हम आप लोगों के लिए इंफोर्मेशन लेकर आए दोस्तों मुमफली को खाने के लावा इसका तेल भी निकाला जाता है तो जरूर ही मुमफली के तेल का इस्तुमाल अपनी रसोई में जरूर करेंगे तो चलिए दोस्तो अब आपको बताते हैं इसके कौन-कौन से फाइदे होते हैं तो दोस्तो इसका पेला फाइदा आता है हाई बलड प्रेशर में इसमें फेट कम मात्रा में होता है जिससे हाई बलड प्रेशर से बचाओ हो जाता है मुमफली के तेल का इस्तुमाल करने से दिल की बिमारिया होने का खत्रा काफी ज़्यदा कम हो जाता है दोस्तो इसका दूसरा फाइदा आता है ब्लड सर्कुलेशन को सही बनाए रखने में मुमफली के तेल में लिनोलिक एसिट पाए जाता है जो की ब्लड सर्कुलेशन को सही बनाए रखने का काम बहुती अच्छी तरह से करता है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है शरीर को मजबूत बनाने में मूमफली का तेल प्रोटीन का एक बड़िया सोर्स मना जाता है रोजाना सही मातरा में मूमफली के तेल में खाना पका कर खाने से शरीर में मजबूती प्रदान होती है दोस्तो इसका अगला फायदा होता है यानी की बालों के लिए बारों में प्रोटीन की कमी को दूर करने के लिए मुमफली के तेल का इस्तमाल किया जाता है इससे बालों को सही प्रोक्षन प्राप्त होता है इसके उप्योग से आप दो मुहें बालों की समस्या से भी चुटकारा पा सकते हैं तो दोस्तो इसका अगला फायदा होता है डाइबेटीज में डाइबेटीज के रोग्यों को मुमफली का तेल खाना चाहिए इससे शरीन में इंसुलिन की मात्रा सही बनी रहती है इसका उप्योग करने से ब्लड में ग्लूकोज लेवल नॉर्मल होता है और यह ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल में रखने में काफी मदद करता है दोस्तो इसका एक फायदा केंसर में भी है इस तेल में सेहत को बेतर बनाने वाले ओलिक एसिड इस्टिरेकिक एसिड और पैलमेटिक एसिड और लिनॉलिक एसिड पाय जाते है यह केंसर जिसी जान लेवा बिमारी से लड़ने में भी मदद करता है दोस्तो इसका अगला फायदा आता है दिल के लिए मौमफली का तेल EMUFA से भरपूर होता है जिससे शरीर में फैट नहीं बढ़ता है और खराब कोलिस्टोयल भी शरीर में जमा नहीं होता है इस तेल का इस्तुमाल करने से कोरोनरी और टिरीज की बिमारी नहीं होती है इस तेल के इस्तमाल से धमनियों में खून का भाव भी अच्छी तरह से होता है मुमफली का तेल दिल को स्वस्त बनाये रखने में काफी ज़्यादा मददगार साबित होता है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है मालिश करने में मुमफली के तेल से सिर्फ खाना ही नहीं पकाया जाता है बलकि यह सोंदरी और मोश्ची राइजर के रूप में भी इस्तमाल किया जा सकता है जोडों में दर्द होने पर मुमफली के तेल से मालिश करने से दर्द कम हो जाता है क्योंकि इसमें विटामिन E होता है इस तेल से मालिश करने से इसकिन ग्लो करने लगती है दोस्तो इसका अगला फाइदा होता है मोटापे को कम करने में इसमें फैटी एसिड अन्बेलेंच्ड मातरा में नहीं होता है जिसकी वज़े से बोडी में फेट नहीं बरता है और मोटापा कम किया जा सकता है दोस्तो इसका अन्य फायदा होता है कोलेस्टोईल के लिए मौमफली का तेल कोलेस्टोईल के लिए भी अच्छा तेल होता है इसमें खराब कोलेस्टोईल नहीं होता है जिससे आपको मोटापा और दिल की बिमारियां होने का खत्रा काफी ज़्यादा कम हो जाता है मुमफली का तेल कोलेश्टोई लेवल को कम करने में काफी ज़्यादा मददगार साबित होता है तो दोस्तों देखा आपने मुफले का तेल किस-किस प्रकार से आपके लिए फाइदे मन्द हो सकता है और किन-किन सूर्टों में इसको यूज किया जाता है इसका इस्तमाल किया जा सकता है तो ये थी मेरी जानकर ये आप सभी लोगों के लिए उम्मिद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न मुलें अगर आप लोग नहीं तो चैनल को सबस्ट्राइब करके बेल आइकन को जरू दमाएं अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद